अस्सलाम वालेकुम Students, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है बिस्मा असगर। मैं आपको यहाँ पे पढ़ा रही हूँ केमिकल इंडस्ट्रीज़ का चैप्टर, जिसमें अब हम ये देखने लगे हैं कि जो metallurgical operations में पहला स्टेप आता है ना, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ the ओर, वो किस तरह से होती है, वो आखिर प्रोसेस की डेफिनेशन क्या है, इसको क्यों कॉन्सेंट्रेशन ऑफ the ओर कहते हैं। साथ ही साथ हमने ये देखना है कि कौन से तीन तरीके हैं जिनसे ओर की कॉन्सेंट्रेशन की जाती है। ये सारी चीज़ें समझने के लिए आए चलते हैं लेक्चर की तरफ। तो Students, अब जो हमारा मेटलर्जी में मैंने आपको बताया था तीन प्रोसेस थे, ठीक है, उसमें से जो पहला प्रोसेस है ना, which is called concentration of ore, इसको अब हम स्टडी करने लगे हैं, ठीक है। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर को स्टडी करेंगे और कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर के बारे में मैंने आपको छोटी सी बात क्या बताई थी कि आपने यहाँ पे गैंग का रिमूवल करना है। गैंग क्या चीज़ है आपके पास, इम्प्योरिटीज हैं, ठीक हो गया। तो रिमूवल ऑफ गैंग या रिमूवल ऑफ इम्प्योरिटीज आपका कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर वाले प्रोसेस का मकसद है, ठीक है। उसके बाद Students, जब आप इन इम्प्योरिटीज़ को रिमूव कर देते हैं तो जो चीज़ बच जाती है वो आपके पास और है, प्योरीफाइड फॉर्म में है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर से इम्प्योरिटीज़ तो निकल गई ना। तो ये जो प्योरीफाइड ओर है इसको कहते हैं कॉन्सेंट्रेट। ये बात समझ में आ रही है आपके पास? ये डेफिनेशन पेपर में अगर पूछी जाए या कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर के बारे में क्वेश्चन आए तो सबसे पहली लाइन आपने जो आंसर में लिखनी है ना Students, वो यही लिखनी है कि आपके पास रिमूवल ऑफ गैंग है या रिमूवल ऑफ इम्प्योरिटीज है, जिसके प्रोसेस को कॉन्सेंट्रेशन कहते हैं। और जैसे ही इम्प्योरिटीज रिमूव हो जाती हैं तो हम इसको क्या कह देते हैं, कॉन्सेंट्रेट, प्योरीफाइड ओर को कहते हैं, ठीक है। अब Students, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर के तीन डिफरेंट तरीके होते हैं, ठीक है। तीनों तरीकों से आप इसको कॉन्सेंट्रेट बना सकते हैं, मतलब कि ओर को प्योरीफाई कर सकते हैं। जो तीन आपके पास डिफरेंट तरीके हैं ना, सबसे पहले उनमें आता है ग्रेविटी सेपरेशन, दूसरा आपका तरीका है फ्रॉथ फ्लोटेशन प्रोसेस और तीसरा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन। इन तीनों तरीकों से गैंग की सेपरेशन की जाती है और वो तीनों तरीके अब हम समझ लेते हैं क्योंकि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और chemistry के स्टूडेंट को ये चीज़ें पता भी होनी चाहिए। सबसे पहले आता है Students gravity separation. Gravity separation में क्या होता है कि आपने यहाँ पे जो गैंग को और से अलग करना है ना, इम्प्योरिटीज जो निकालनी है वो किस बेस पे निकालनी है वो समझना बहुत ज़रूरी है। वो Students आपने डिफरेंस ऑफ डेंसिटी की बेस पे निकालनी है, ठीक है। आपके मेटेलिक ओर की डेंसिटी और गैंग पार्टिकल्स की जो डेंसिटी होती है वो डिफरेंट होती है, ठीक है। अब डेंसिटी की बेस पे आपने निकालना है, डेंसिटी की बेस पे किस तरह से निकलेगा Student, सबसे पहले आपने क्या करना है कि ये जो मेटेलिक ओर है सारा का सारा, ठीक है, ओर है आपके पास, ठीक है, उसमें मेटल भी है, उसमें इम्प्योरिटीज भी हैं, इसको आपने वाटर के अंदर मिक्स कर दिया है। वाटर के अंदर मिक्स करने के बाद इसके ऊपर जो प्रोसेस चला है वो है एगिटेशन का। एगिटेशन का मतलब होता है किसी चीज़ में हरकत को लाना, ठीक है। हरकत का मतलब है मूवमेंट तेज करना, मिक्सिंग करना या ऐसा कोई प्रोसेस करना कि बहुत तेजी से चीज़ों के अंदर मिक्सिंग का प्रोसेस शुरू हो जाए, या मूवमेंट का। पानी आपको यूं यूं सर्कुलर फॉर्म में घूमता हुआ नजर आएगा, जिस तरह बहुत इजी सी एग्जांपल है इसको समझाने के लिए, वॉशिंग मशीन में जिस तरह पानी आपको नजर आ रहा होता है कि घूम रहा होता है, ठीक हो गया। इस तरह से यहाँ पे ग्रेविटी सेपरेशन होगी। ग्रेविटी सेपरेशन में क्या होगा, वाटर में मिक्स करना, ये इंपॉर्टेंट बातें हैं क्योंकि हर तरीके का जो प्रोसीजर है या पूरा का पूरा जो यूं कह लें तरीका ही है ना, वो डिफरेंट है, ठीक है। वाटर वाली बात नहीं भूलनी कि आप ये एगिटेशन कर रहे हैं वाटर के अंदर। अब होता क्या है Students, आपके पास जो पाउडर्ड हैवी मेटल होता है और का, ठीक है, और है उसके अंदर मेटल है। अब ये पाउडर्ड फॉर्म में होता है, जब आप एगिटेशन करते हैं ना तो ये वाला जो मेटल फॉर्म जिसके अंदर प्रेजेंट होती है ये आपके पास सेटल डाउन कर जाता है कंटेनर के नीचे, ठीक है, बैठ जाता है, जिसको कहते हैं आम अल्फाज में कि ये कंटेनर के नीचे बिल्कुल सेटल डाउन कर जाएगा, बैठ जाएगा। और जो आपका गैंग पार्टिकल्स है क्योंकि वो लाइटर हैं, डेंसिटी का डिफरेंस है ना, उसी हिसाब से ये बात करनी है। गैंग पार्टिकल्स लाइटर हैं मतलब उनकी डेंसिटी कम है, इस वजह से क्या होगा कि वाटर घूमता हुआ अपने साथ इन गैंग पार्टिकल्स को अलहदा करके ले जाएगा। समझ में आई ये बात? आपके पास सबसे पहले मूवमेंट हुई, एगिटेशन हुई वाटर में। वाटर में एगिटेशन होने की वजह से क्योंकि आपके पास जो और है जिसके अंदर मेटल है वो कौन सी फॉर्म में लेना है, वो पाउडर्ड हैवी मेटल है, ठीक है। पाउडर फॉर्म में है वो आपके पास मेटल, तो क्या हुआ, वो हैवी है, उसकी डेंसिटी ज्यादा है, तो वो क्या करेगी, सेटल डाउन कर जाएगी, नीचे की तरफ बैठ जाएगी। और जो बाकी पानी है वो क्या करेगा, वो ब-, गैंग पार्टिकल्स जिनकी डेंसिटी थोड़ी है, वो लाइटर हैं, उनको बहा के अपने साथ बाहर ले जाएगा। मतलब आपने उस कंटेनर का क्योंकि सेटअप इस तरह से किया हुआ है ना कि आपके पास एक तरफ ओपनिंग है जहां से वो गैंग पार्टिकल्स बाहर की तरफ चले जाएंगे, नीचे कंटेनर में आपके पास पाउडर्ड हैवी मेटल आ जाएगा। ये बात समझ में आई? ये एक तरीका है। ग्रेविटी सेपरेशन है। ग्रेविटी सेपरेशन का मतलब डेंसिटी की बेस पे है। डेंसिटी की बेस का मतलब है एक चीज़ है जो ज़्यादा डेंसिटी वाली है वो सेटल डाउन कर जाएगी, दूसरी चीज़ है कम डेंसिटी वाली वो वहाँ से सेपरेट कर जाएगी क्योंकि वो लेयर के ऊपर रहेगी, ठीक है, वो ऊपर वाली सतह पे क्योंकि तैरेगी और वहीं से आपने वहाँ पे उसके निकलने का क्योंकि इंतज़ाम किया हुआ है तो वो वहाँ से आराम से सेपरेट आउट हो जाएगी, ठीक है। ये वाटर की वजह से एगिटेशन हो रही है। बात समझ में आ गई? वैसे भी डेंसिटी की जब बात करते हैं तो वाटर के साथ ही उसकी बात करते हैं। ये आपके पास पहला तरीका हो गया ग्रेविटी सेपरेशन, किसका है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर का। अब आपके पास ये जो पाउडर्ड हैवी मेटल है जो सेटल डाउन हो गया, इसको कॉन्सेंट्रेट कह देंगे, क्यों? क्योंकि इम्प्योरिटीज निकल गई हैं। अब चलते हैं दूसरे तरीके की तरफ। दूसरा है froth flotation process. Froth flotation process भी मैं आपको पहले प्रोसेस समझाऊंगी, फिर आपको नाम समझ में आएगा। देखिए हर प्रोसेस की एक डेफिनेशन है। डेफिनेशन का मतलब है जिसमें एक्सप्लेन किया जा रहा है कि वो चीज़ है क्या, ठीक है, उसको समझना ज़रूरी है। क्या होगा यहाँ पे फ्रोथ फ्लोटेशन में, वेटिंग कैरेक्टरिस्टिक होगी, आपने गीला करना है। किन चीज़ों को गीला करना है, आपने और को और गैंग को वेट करना है, गीला करना है। किस चीज़ से करना है, आपने करना है ऑयल से और वाटर से, ठीक हो गया, बात समझ में आ रही है।
अब याद रखने के लिए मैं आपको इजी वर्ड्स में बता देती हूँ कि और भी आपका ओ से शुरू होता है, ऑयल भी ओ से शुरू होता है। तो और के ऊपर आपने ऑयलिंग से वेटिंग, ऑयल से वेटिंग करनी है और वाटर से आपने वेट करना है गैंग को। इस तरह से क्या होगा कि दोनों क्या आपके पास गीला करना था ना, जैसे करना था वो हो गया, ठीक है। एक चीज और को कर दिया ऑयल से और आपने गैंग को कर दिया वाटर से। अब इधर भी एगिटेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर देना है। एगिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जैसे ही वो पार्टिकल्स मूवमेंट में आते हैं ना, तब वो अपनी कैरेक्टरिस्टिक्स के अकॉर्डिंगली सेपरेट होना शुरू हो जाते हैं, ठीक हो गया। एगिटेशन का प्रोसेस करना है, लेकिन यहाँ पे जो प्रोसेस आपने वाटर से किया था फ्रोथ फ्लोटेशन में आपने ये कंप्रेस्ड एयर से करना है, ठीक है। एयर इंट्रोड्यूस करवानी है उस कंटेनर के अंदर और आपने क्या करना है, अब एगिटेशन का प्रोसेस स्टार्ट कर देना है। इस एगिटेशन के प्रोसेस में क्या होगा अब अब होगा ये Students कि आपके पास जो ऑयल कोटेड और पार्टिकल्स है ना, वो फ्रॉथ की फॉर्म में ऊपर वाली साइड पे आ जाएंगे। फ्रॉथ का क्या मतलब होता है, झाग की फॉर्म में, ठीक है। वो इस तरह नजर आएंगे जैसे वो झाग टाइप बन गए हैं, ठीक है। अब वो आपके मिक्सचर में ऊपर की तरफ तैरते हुए आपको नजर आएंगे, जिनको फ्रॉथ का क्या मतलब होता है, झाग है जिसको ऊपर वाली लेयर कहते हैं, उसको आप आराम से रिमूव भी कर सकते हैं। तो ये फ्रोथ है जो फ्लोट कर रही होगी या आपके पूरे के पूरे रिएक्शन पे, इसलिए हमने नाम दे दिया फ्रोथ फ्लोटेशन, ठीक है। बात समझ में आ रही है। फ्रोथ को किसकी होगी, फ्रोथ होगी आपके ओर की, और किससे कोटेड होगा, ऑयल से। ओ और ओ दोनों आते हैं ऑयल और ओर में, इस वजह से इस तरह इसको याद रख लेना है। गैंग पार्टिकल्स आपके सेटल डाउन कर जाएंगे, इनके ऊपर कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं है, पहले ही मैंने कहा लाइटर है और वाटर के साथ आपने इनकी वेटिंग की है, तो इस वजह से ये सेटल डाउन हो जाएंगे, मिक्सचर के नीचे चले जाएंगे। गैंग पार्टिकल्स आपके पास पहले आपने देखा था कि ये ऊपर वाली लेयर से सेपरेट हुए थे, अब आप देख रहे हैं इस प्रोसेस में कि ये नीचे जाके सेटल डाउन हो जाएंगे। अब ये दोनों डिफरेंसेस क्यों आते हैं Students, ये डिफरेंसेस आते हैं आपके प्रोसेस की बेस पे, ठीक है। बात समझ में आ रही है, प्रोसेस की बेस पे डिफरेंस आता है। एक प्रोसेस तो वो है कि जो आपने किया ही वाटर के साथ है एगिटेशन में, जिसमें डेंसिटी को आप सपोज कर रहे हैं, ठीक हो गया। आपने कोई इसमें नई चीज इंट्रोड्यूस नहीं कराई, सिर्फ वाटर डाला, एगिटेशन कर दी है, अब डेंसिटी की बेस पे चीजें अलग होना शुरू हो जाएंगी। ये एक तरह से फिजिकल प्रोसेस भी है क्योंकि कोई केमिकल चेंज नहीं आ रहा, ठीक है। अब हमने पढ़ा था ना मेटलर्जी में कि फिजिकल मीन्स भी होते हैं, केमिकल मीन्स भी होते हैं। केमिकल चेंज तो आ नहीं रहा, तो ये फिजिकल प्रोसेस हो गया। इसी तरह से आपके पास फ्रोथ फ्लोटेशन का भी जो प्रोसेस है वो भी फिजिकल में ही चला जाता है, केमिकल चेंज इसमें भी क्योंकि कोई नहीं आ रहा, ठीक है। लेकिन क्योंकि अब तरीका डिफरेंट हो गया, एगिटेशन किससे की, कंप्रेस्ड एयर से की, ठीक हो गया, और साथ ही साथ आपने वेटिंग प्रॉपर्टी डाल दी, गैंग को भी वेट कर दिया और, और, और आपने अपने साथ साथ और को भी वेट कर दिया, गैंग भी वेट और भी वेट, किस किस से, और ऑयल से, गैंग आपके पास वाटर से, इस बेस पे अब इनकी सेपरेशन होगी। तो याद रख लेना, अगर मुश्किल लगे याद रखने में तो एक को याद कर लें, दूसरा उसका ऑपोजिट है, ठीक है। जिस तरह यहाँ पे ग्रेविटी सेपरेशन में आपके पास जो और है वो सेटल डाउन कर रही है, तो इसका ऑपोजिट होगा फ्रोथ फ्लोटेशन में, ये सेटल डाउन नहीं करेगी, फ्रोथ की फॉर्म में ऊपर वाली लेयर पे आपको नजर आ जाएगी, ठीक है। बात समझ में आ गई। आपके पास जो तरीके हैं, जो डेफिनेशंस है, ये इंपॉर्टेंट है।
आगे चलते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन की बात कर लेते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन नाम से आपको पता लग रहा है कि आपके पास कोई एक चीज़ ऐसी होगी जिसके अंदर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होगी। मैग्नेटिक प्रॉपर्टी का क्या मतलब है कि वो मैग्नेट की तरफ अट्रैक्ट हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि वो मैग्नेटिक है। अब आपने क्या करना है, ये जो सेपरेशन है ये आपने करनी है on the basis of magnetic property. Ores के अंदर जितनी इम्प्योरिटीज होती हैं वो सारी नॉन मैग्नेटिक होती हैं, ठीक है, हर चीज़ की बात नहीं कर रहे। ज़रूरी नहीं है कि हर ओर की, मतलब आपने ग्रेविटी सेपरेशन का तरीका पकड़ा और हर ओर पे यही अप्लाई कर दिया। ये डिपेंड करता है, वेरी करता है कि आपने जो जिस ओर से मेटल को एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं उस ओर पे इनमें से कौन सा तरीका ज़्यादा सूटेबल है, कौन सा आपके इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से भी ज़्यादा सूटेबल है, ठीक है। लेकिन तीन तरीके यूज़ होते हैं, वो तीनों मैं आपको बता रही हूँ कि आपने नॉन मैग्नेटिक इम्प्योरिटीज़ है और और आपकी मैग्नेटिक फॉर्म में है, ठीक है। तो क्या होता है Students, इसका तरीका क्या है, गौर से सुनने वाली बात है। लेदर बेल्ट होती है, ठीक है, आप अपना जो ओर है उसको क्रश फॉर्म में लेते हैं और क्रश फॉर्म में उसको लेदर बेल्ट से गुजारते हैं। अब जो आपकी लेदर बेल्ट है ये दो व्हील्स के अराउंड आपने इसको रैप किया होता है, दो व्हील्स या दो रोलर कह सकते हैं उनके इर्द गिर्द। एक रोलर आपका मैग्नेटिक होता है, दूसरा रोलर मैग्नेटिक नहीं होगा, सिर्फ एक रोलर मैग्नेटिक होगा, ठीक है। अब जैसे ही आप इस लेदर बेल्ट के ऊपर से अपना ये जो ओर है पाउडर्ड क्रश ओर, इसको गुजारेंगे तो क्या होगा कि जो पार्टिकल्स हैं आपके गैंग के वो क्योंकि नॉन मैग्नेटिक है, वो सबसे पहले जब गुजरेंगे मैग्नेटिक रोलर के पास से वो ट्रैक नहीं होंगे और वो वहां से नीचे की तरफ गिर जाएंगे, ठीक हो गया। नीचे की तरफ गिर जाएंगे, नीचे आपने कंटेनर रखा हुआ है उनको इकट्ठा करने के लिए, उस कंटेनर में जाके वो आराम से अलहदा हो जाएंगे। अब जब वो ये सारा का सारा क्रश और गुजर रहा है लेदर बेल्ट से, तो क्या होगा कि आपकी जो लेदर बेल्ट है उसके साथ जैसे ही ये वो गुजरेगी ना आपके मैग्नेटिक रोलर के ऊपर से, तो उसके साथ जाके आपके जितना मैग्नेटिक ओर है वो सारा का सारा उससे अटैच हो जाएगा, क्योंकि मैग्नेटिक कैरेक्टरिस्टिक मौजूद है। अब आपके गैंग पार्टिकल सेपरेट हो गए, मैग्नेटिक और अभी भी आपके लेदर बेल्ट से अटैच्ड है मैग्नेटिक प्रॉपर्टी की वजह से। थोड़ी ही देर बाद जैसे ही वो मैग्नेटिक रोलर से गुजर जाएगी लेदर बेल्ट, तो उसके बाद क्योंकि अलहदा हो जाएंगे तो आपके पास जो ओर है वो अगले कंटेनर में जाके गिर जाएगी और इस तरह से आपके पास जो क्रश्ड ओर है उसमें सेपरेशन हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? सारी के सारे जो प्रोसेस है, जो वीडियो है वो आपको दिखाई गई है ताकि आपको समझ में आए ये चीज़, क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है। सिर्फ पढ़ने से, सिर्फ सेंटेंसेस को देखने से कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आता, उसको वैसे भी समझने की कोशिश किया करें। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन के बारे में जब पेपर में पूछा जाए तो क्या लिखेंगे आप, बताएंगे आप इसमें कि रोलर्स यूज हो रहे हैं, ठीक है।
क्या बताना है आपने, रोलर्स यूज हो रहे हैं, रोलर्स के साथ साथ इधर क्या यूज हो रहा है, यहाँ पे लेदर बेल्ट यूज हो रही है। ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं Students, ठीक है। इन यूं समझें कि बेसिक तरीके होते हैं जिनसे आपका वो प्रोसेस, अ, कंटिन्यू कर रहा होता है, ठीक है। आपके पास रोलर्स हैं, लेदर बेल्ट है और साथ ही साथ ये नॉन मैग्नेटिक इम्प्योरिटीज हैं जो कि अलहदा कंटेनर में अलग हो जाएंगी और मैग्नेटिक और जो है वो अलहदा कंटेनर में चला जाएगा, ठीक हो गया। ये वो प्रोसेसेस थे Students जो हमने किस तरह पढ़े, हमने ऐसे पढ़े कि हमने इनमें फिजिकल चेंजेस देखे हैं, अभी कोई केमिकल चेंज नहीं आया। और ऐसा नहीं होता कि आप इंडस्ट्री में किसी चीज़ को लेके गए हैं और फौरी से उस पर केमिकल प्रोसेसेस करने स्टार्ट कर देंगे, आपने हमेशा स्टेप बाय स्टेप चलना होता है, ठीक है। तो मैं भी आपको स्टेप बाय स्टेप लेके चल रही हूँ एंड I am hoping कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ रहा होगा। मेटलर्जी का बहुत ही ईजी कॉन्सेप्ट है, मुश्किल नहीं है। सिर्फ सबसे पहले आपने क्या करना है, स्टेप बाय स्टेप चलना है, ठीक है। आपको मैंने बता दिए हैं कि जितनी डेफिनेशंस हैं आपके पास, यहाँ पे इम्प्योरिटीज भी होंगी और में आपके पास मेटल भी होगा। सबसे पहला तरीका है इम्प्योरिटी को निकाल दें, इम्प्योरिटी निकलेगी तो आपके पास मेटल आएगा। अगर इम्प्योरिटी निकालनी है, तीन तरीके हैं, कौन-कौन से, gravity separation, froth flotation process, साथ ही साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन। पेपर में किस तरह पूछा जाता है, पेपर में Students इन सबसे रिलेटेड आते हैं शॉर्ट क्वेश्चंस, ठीक है। अब जब शॉर्ट क्वेश्चन आएगा तो एक तो आपकी बुक में डायग्राम्स बनी हुई हैं इन तीनों के लिए, आपको दिखाई भी गई हैं, लेकिन आपने वो डायग्राम खुद बनानी है, ठीक हो गया। खुद बनाएंगे तो पता चल जाएगा कि कैसे आपके वो प्रोसेस में सेपरेशन हो रही है। कोशिश करें कि जब डायग्राम बनाएं साथ साथ पूरा प्रोसेस रिपीट करें, बोल लें उसको, ठीक है। याद ना करें, देख के बेशक बोल लें, लेकिन उससे होगा क्या कि जब आप डायग्राम बनाएंगे और साथ साथ प्रोसेस रिपीट करेंगे आपको वो प्रोसेस याद होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। ग्रेविटी सेपरेशन में आपने सबसे पहले ये डेफिनेशन लिखनी है जो मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक लिखी हुई है। सबसे पहले आपकी डेफिनेशन आएगी, फिर प्रोसेस की हेडिंग दे दें या आप बता दें कि किस तरह से आपका पूरा प्रोसेस हो रहा है, उसमें हैवी मेटल के साथ क्या होगा और गैंग पार्टिकल्स के साथ क्या होगा। क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ ओर है ही ये प्रोसेस कि आपके पास ये पता चले कि मेटल ओर के साथ क्या होता है और गैंग पार्टिकल्स के साथ क्या होता है, इसलिए इन दोनों का जिक्र करना जरूरी है। किन दोनों चीजों का, मेटालिक ओर और गैंग पार्टिकल्स, इन दोनों का ही तो फर्क है, गैंग को ही तो अलहदा कर रहे हैं हम, ठीक है। तो इन दोनों का जिक्र आपने लाजमी करना है, चाहे आपसे शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जाए चाहे लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाए। बेशक इनकी हेडिंग डिफरेंट दे दें, बड़ा अच्छा सा करके 604 मार्कर से बेशक इनकी हेडिंग डिफरेंट दे और फिर बताएं कि आपके इस प्रोसेस में उनकी सेपरेशन किस तरह होती है, ठीक है। फिर से रिपीट कर देती हूँ, बिल्कुल छोटे तरीके से एक मिनट में आपको पूरा कॉन्सेप्ट दोबारा दे देती हूँ। Students, ग्रेविटी सेपरेशन का मतलब है on the basis of densities, density की बेस पे होगा, वाटर से एगिटेशन करनी है, कैसे होगा, हैवी मेटल आपके पास सेटल डाउन कर जाएगा क्योंकि उसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है और गैंग पार्टिकल्स की डेंसिटी थोड़ी होती है, इसलिए वो फ्लोट करेंगे और वाटर उनको अपने साथ मिक्सचर से अलग करके ले जाएगा। फिर हमारे पास आता है फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस। इसमें क्या होगा, आपने वेटिंग कैरेक्टरिस्टिक लाजमी मेंशन करना है कि आपके पास क्या हो रहा है, यहाँ से यहाँ तक डेफिनेशन है, ये लाजमी मेंशन करनी है। ऑयल को किस किस पे, किस चीज़ को ऑयल से वेट करना है, आपने और को वेट करना है, ठीक है, और किस चीज़ को वाटर से वेट करना है, गैंग को वेट करना है। इस तरह से क्या होगा, आपने इनकी पहले वेटिंग कर लेनी है, उसके बाद एगिटेशन करनी है कंप्रेस्ड एयर से। इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, जो ऑयल कोटेड पार्टिकल्स हैं वो फ्रोथ की फॉर्म में ऊपर वाली लेयर पे इकट्ठे हो जाएंगे, जिनको आप अलहदा कर सकते हैं, जिसके लिए कहते हैं स्किम किया जा सकता है। ठीक हो गया, skimmed, these particles can be skimmed. बाकी जो आपके गैंग पार्टिकल्स हैं वो सेटल डाउन कर जाएंगे, वो नीचे की तरफ प्रेजेंट होंगे और इस तरह से आपके पास ये दोनों चीज़ें एक दूसरे से अलग हो जाएंगी। तीसरी बात कर लेते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन की। इसमें क्या होता है, इम्प्योरिटीज नॉन मैग्नेटिक होती हैं और मैग्नेटिक होता है। लेदर बेल्ट से आपने इनको गुजारना है, दो रोलर लगे हुए हैं, व्हील्स हैं, रोलर हैं, जो मर्जी कह लें इनको। रोलर से जब गुजरेंगे आपकी, क्योंकि non magnetic impurities magnet magnetic wheel या रोलर के पास जाके उससे अट्रैक्ट नहीं करेगी, इसलिए वो अलहदा से नीचे की तरफ गिरना शुरू हो जाएगी उस कंटेनर में जिसमें आपने इम्प्योरिटीज को कलेक्ट करने के लिए रखा हुआ है। मैग्नेटिक व्हील से आपका और क्योंकि अट्रैक्ट हो जाएगा, उसके साथ जुड़ जाएगा, लेकिन जैसे ही लेदर बेल्ट उसके पास से गुजरेगी तो वो अगले कंटेनर में जाके वो भी गिर जाएगा। इस तरह आपके पास सेपरेशन हो जाएगी। ये तीनों प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। ये तीनों प्रोसेसेस में ये वाली दो हेडिंग होना ज़रूरी है कि सेपरेशन हो कैसे रही है। आपसे लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपसे कहा जाएगा what is concentration of ore, ठीक है, explain with all three processes. अगर शॉर्ट पूछा जाएगा तो ग्रेविटी सेपरेशन हो सकता है अलहदा अलहदा पूछा जाए, फ्रोथ फ्लोटेशन अलहदा और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक अलहदा। तो इस वजह से इसी तरह से ख्याल करके चलना है कि आपने हर चीज़ को सेपरेटली लेके चलना है, और जब आप इनको सेपरेट लेके चलेंगे तो आपके पास पूरा आंसर होना चाहिए विद डायग्राम जो बुक में बनी है। बहुत इजी डायग्राम्स हैं, आपको दिखाई भी गई हैं, एक्सप्लेन भी की गई हैं, इसीलिए ताकि आपका कॉन्सेप्ट ख़राब ना हो। विद डायग्राम क्वेश्चन को कंप्लीट करें। केमिकल इंडस्ट्री का जो चैप्टर है इसकी डायग्राम्स बहुत ईजी हैं और क्वेश्चंस भी बहुत ईजी हैं। बस होता है कि सीधी सीधी बातें हैं, हमें समझ नहीं आती, हम पेपर में लिखते नहीं हैं और हमारे मार्क्स कट जाते हैं, ठीक है। तो कैसे पेपर में लिखना है वो सारी बातें मैं वैसे भी साथ साथ बता रही हूँ, टेस्ट योरसेल्फ में मजीद एक्सप्लेन करूँगी, लेकिन अभी ये है कि मैं आपको बता रही हूँ कि ये पूरा concentration of ore paper point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, सिर्फ ये नहीं मेटलर्जी का पूरा प्रोसेस इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में भी हमने डिटेल में बात करनी है, लेकिन इनकी दोबारा प्रैक्टिस करें, हेडिंग्स बना के करें। देखिए कितनी हेडिंग्स बना सकते हैं, चाहे शॉर्ट हो चाहे लॉन्ग क्वेश्चन हो, हेडिंग्स ज़रूर बनाएं। तो Students, मैंने आपको डिटेल से समझा दिया कि आपने किस तरह से ओर की कंसंट्रेशन करनी है। इंडस्ट्री में जिस तरह प्रोसेस होता है मैंने उसी तरह से समझाया है। जो तीन तरीके बताए हैं, जिसमें सबसे पहले है ग्रेविटी सेपरेशन, दूसरा है आपके पास फ्रोथ फ्लोटेशन प्रोसेस और तीसरा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन। ये तीनों पे शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं पेपर में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये, इनको ज़रूर याद करें। डायग्राम्स भी कोशिश करें याद करें, उससे आपका जो पूरा का पूरा आंसर होता है वो कंप्लीट हो जाता है। तो आप इन सारी चीज़ों को प्रैक्टिस करें, दोबारा से रिवाइज करें जब तक कि आपको याद ना हो जाए, कॉन्सेप्ट समझ में ना आ जाए। हम मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।